नमस्कार, स्वागत है आपका Priya's Veg Kitchen में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही झट से बन जाने वाली पराठे की रेसिपी। वैसे तो पराठे खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं, लेकिन कुछ ऐसे पराठे होते हैं जिन्हें कि हम स्टफ्ड किए बिना नहीं बना पाते और अगर जल्दीबाजी हो, जल्दी से अगर हमें बच्चों के lunch में पैक करके देना हो या फिर हस्बैंड के lunch को हम पैक कर रहे हैं तो उस वक्त हमें थोड़ी जल्दी होती है और बनाने में हमें बड़ी झंझट लगती है। तो बस आज की ये जो मूली के पराठे बनने वाले हैं ना, तो इसे मैं बहुत ही इंस्टेंटली बनाकर आपको दिखाने वाली हूँ, जो कि आप झट से बनाकर और lunch पैक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा कि मैंने कौन-कौन से इंग्रेडिएंट के साथ इसे बनाए हैं और कैसे बनाएंगे आप भी कि झट से बन जाएंगे और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद भी आएंगे। तो वीडियो यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक कर लेना और साथ ही साथ हमारे चैनल पे अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि कौन-कौन से इंग्रेडिएंट के साथ आज के ये मूली के पराठे मैंने बनाए हैं। तो सबसे पहले हमें करना ये होगा कि मूली को अच्छे से छिलके हटाकर हमें इसे ग्रेट कर कर लेना होगा। जिस जैसे कि मैंने ग्रेट कर लिया है, तो 250 ग्राम मूली को मैंने ग्रेट किया है और बाकी के कुछ इंग्रेडिएंट है जैसे कि लहसुन के पत्ते, धनिया के पत्ती, अदरक और हरी मिर्ची। हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद आटा हमने लिया है 500 ग्राम। आप जिस भी अमाउंट में बनाना चाहते हैं उस अमाउंट में बनाएं। तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच red chilli powder और एक चम्मच mix masala powder. तो एक चम्मच हमने mix masala powder भी डाल दिया है। और अब Ajwain एक चम्मच डाल देंगे, क्योंकि मूली के पराठे में आ, से, आ, से खाने में तो अच्छा लगता है, लेकिन इससे गैस बहुत ज़्यादा बनती है, तो इसलिए इसमें Ajwain ज़रूर डालें। और नमक डाल देंगे अब हम स्वाद के अनुसार। तो रेगुलर नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार और आधा चम्मच हमने इसमें काला नमक भी ऐड करा है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो अब हम बाकी के कटे हुए मसाले जो हैं इसके अंदर मिला देंगे, जैसे कि मैंने सारे को इसके अंदर डाल दिया है। और अब हम डाल देंगे इसमें ग्रेट किया हुआ मूली जो हमने रख लिया था, इसे हम अच्छे से इसमें मिला देंगे। अब आटे को, आटे में हम सबको एक साथ कर लेंगे, बिना पानी डाले ये सारे को हम अच्छे से मिला लेंगे। और इसके बाद इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना होगा। जब ये मूली के जूस के साथ हम अच्छे से जितना भी आटा इसमें ऑब्जर्व करता है, तो इससे पहले हम हल्का सा मिला लेंगे और इसके बाद हल्के पानी के छींटे के साथ हम इस आटे को गूँथेंगे। जैसे कि मैं ये डाल रही हूँ ना, इसी तरीके से छींटे मार मार के बस ऐसे हमें गूँथना होगा। तो अब इसे अच्छे से मिलाते हुए और हम इसे बहुत ही मलते हुए अच्छे से गूँथ लेंगे, जो कि ये हमारा आटा गूँथ कर बिल्कुल तैयार हो चुका है। आटे को गूँथ जाने के बाद हमें इसे 10 मिनट के लिए ढक कर रख देना होगा। आटे को बहुत ज़्यादा नरम भी ना गूँथे और ना ही बहुत ज़्यादा सख्त गूँथे, बीच का ही रह, रहने दे। और अब इसे हम ढक कर रख देंगे। ढक के रखने के बाद हम एक बार इसे फिर से मिला लेंगे। मिलाने के बाद जिस भी आकार में आप पराठे बनाना चाहते हैं उस हिसाब से इसकी पेड़े बना लें और बनाने के बाद इसे हम अच्छे से बेल लेंगे। ना बहुत ज़्यादा मोटा बेलेंगे ना बहुत ज़्यादा पतला। अब हम गैस के ऊपर चढ़ा लेंगे पैन और इसमें डालेंगे आधा चम्मच घी और अब पराठों को डालकर हम दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। मैं इसे घी में सेक रही हूँ। आप चाहे तो इसे कोई भी cooking ऑयल जो भी आप यूज़ करते हैं आप उसके साथ भी इसे सेक सकते हैं। तो बस फटाफट से एक के बाद एक सारे इसी तरीके से हम बेल कर मूली के पराठे बस झट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखकर आपको तो पता ही चला ही होगा कि ये कितना ही झट से हम बनाकर तैयार कर लेंगे। मूली मूली के पराठे जब भी हम बनाते हैं तो जैसे ही हम नमक डालते हैं तो एक दो पराठे बनाने के बाद इसमें बहुत सारा पानी छोड़ देता है और फिर से उसे उसके पानी को हमें निकालना होता है। निकाल कर हम किसी और ग्रेवी वगैरह में डालकर उसे खपत करते हैं। लेकिन इस तरह के अगर पराठे आप बनाएंगे तो ना तो इसमें स्टफिंग की कोई झंझट होती है और ना ही जूस को अलग करके और फिर उसके मिक्सचर को फिर से तैयार करने की ज़रूरत होती है कि उसमें कुछ ये मिलाओ, बेसन मिलाओ या कुछ भी मिलाओ या फिर आटे मिलाओ और फिर इस मिक्सचर को तैयार करके और फिर इसमें स्टफ्ड करो। आपको देखकर पता चला ही होगा कि कितना इंस्टेंटली इस पराठे को हम इस मेथड से बनाकर तैयार कर सकते हैं, जो कि
खाने में टेस्टी तो लगेंगी ही और साथ में ये बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाती है। जो जूस के साथ इसे जब हम आटे में गूँथ कर बनाते हैं तो। और बच्चे जैसे के पराठे हैं तो वो बिल्कुल भी खाना नहीं चाहते हैं, नाक बहुत सिकोड़ने लगते हैं। लेकिन अगर इस मेथड से हम बनाएंगे ना तो उन्हें बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा और बहुत ही खुश होकर के खाएंगे और lunch में आप रख देंगे तो सारा फिनिश करके आते हैं। तो बस फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो यूज़फुल लग जाए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको इस मेथड से बने हुए पराठे की रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.